नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का स्वागत है इस video में। दोस्तों इस video को आप किसी भी राज्य से देख रहे हैं, किसी भी जगह से देख रहे हैं भारत के अंदर, तो ये video आप सभी के लिए काफ़ी खास रहेगा, क्योंकि यहाँ पर एक नई जॉब निकाली गई है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा, यानी यूपी गवर्नमेंट ने आपकी यहाँ पर जॉब निकाली है medical के अंदर, यानी कि government institute of medical sciences के अंदर, GIMS के अंदर निकाली है जॉब। ये आपका उत्तर प्रदेश के अंदर GIMS है, यानी कि medical साइंस का जो है इंस्टीट्यूट है, वहाँ पर ये वैकेंसी निकाली गई है। टोटल 255 वैकेंसी निकाली गई है, 255। ये डायरेक्ट आपकी medical डिपार्टमेंट में staff nurse लिए जा रही हैं, staff nurse को लिया जाएगा, और जो कि 255 लिए जाएंगे उत्तर प्रदेश राज्य भर में। यहाँ पर इस की recruitment आप फुल फिल फिल कर सकेंगे, मतलब आप इसमें Apply कर सकेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, अगर आप दूसरे किसी भी राज्य से देख रहे हैं तो आप आगे समझना इस बात को कि क्या आप Apply कर पाएंगे इस वैकेंसी पे या नहीं, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको ये बताऊंगा कि ये जॉब all india है या फिर सिर्फ यूपी के नागरिकों के लिए है, ये मैं आपको आगे बताऊंगा। जैसे यहाँ पे दिख रहा है कि उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से निकाली गई है, तो राज्य के सारे निवासियों के लिए तो ये जॉब रहेगी, यानी कि उत्तर प्रदेश में अगर आप किसी भी जगह पर रहते हो, चाहे रामपुर हो, अलीगढ़ हो, आजमगढ़ हो, या फिर इलाहाबाद हो, या प्रयागराज, कोई भी जगह ऐसी होगी, इटावा होगा, एटा होगा, कोई भी ऐसी जगह जो उत्तर प्रदेश में है, वहाँ से कैंडिडेट Apply आराम से कर सकेगा इस जॉब पर। रही बात अगर हम बात करें दूसरे राज्यों की, तो दूसरे राज्य वाले क्या Apply कर पाएंगे इस वैकेंसी पर, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। जैसे कि delhi है, haryana है, उत्तराखंड है, उत्तर और उसके अलावा है आपका आंध्र प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश है, केरला, कर्नाटका, बहुत सारे जो राज्य आपके हैं भारत में, तो उनके लिए भी क्लियर कर दूंगा कि आप Apply कर पाएंगे या नहीं। आप इस video में अगर एंड तक बने रहेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि आपके लिए भी वैकेंसी है या नहीं, और अगर आपके लिए ना हो तो आप उनको शेयर करें ये जॉब की Notification या video जिनको इस video या इस जॉब की काफ काफ़ी ज़रूरत है, यानी कि उन लोगों को शेयर करें जिनको जॉब की काफ़ी ज़रूरत है, जिनको medical डिपार्टमेंट में काफ़ी ज़रूरत है जॉब की, और वो Qualifications आपको लगता है कि हाँ यार मेरा तो ये, मैं इसको, इस इंसान को, इस ऐसे इंसान को जानता हूँ जिसके पास ये Qualifications है और उसको ये जॉब चाहिए है, क्योंकि उस वो भी जॉब के लिए काफ़ी टाइम से ट्राई कर रहा है, तो इस वजह से आप उसको ये चीज़ भेज सकते हैं, जिससे कि आपका नहीं तो किसी और का भला तो होना ही चाहिए। इस वजह से मैं आपको कह रहा हूँ, इसमें आप लाइक कर देना अगर कंटेंट आपको सही लगे। उसके अलावा आप पूरा video ध्यान से देखना, इसमें आपको बताऊंगा कि eligibility क्या है, Qualifications क्या है, Salary कितनी मिलेगी इस पोस्ट पर, इस जॉब पर, काम क्या करना होगा, कब से कब तक फॉर्म भरेंगे, Fees क्या ली जाएगी, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, और सिलेक्शन प्रोसीजर में एग्ज़ाम हो रहा है या नहीं, और एग्ज़ाम होगा तो उसका Syllabus, एग्ज़ाम पैटर्न, हम सब कुछ समझ लेंगे।
तो चलिए हम चलते हैं डायरेक्ट Notification पे। सबसे पहले आपका ये Official Website है, ये आपका government institute of medical sciences UP का Official Website रहेगा। इसमें आप देखेंगे तो Apply Online में जाके आप Apply कर पाएंगे। बाकी मैंने नीचे वीडियो के सही नीचे आपको एक एक लिंक प्रोवाइड कराया है इस जॉब का, आप उससे जाकर भी Apply कर सकेंगे। चलिए हम चलते हैं Notification पे। तो ये आपका Notification आ गया है। Notification आपका हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में प्रोवाइड कराया है। हम उसको इंग्लिश लैंग्वेज वाला डिस्कस करेंगे और हिंदी में उसको बता देंगे। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर आपका आठ, आठ अक्टूबर को ये Notification आया है। इसमें बोला गया है हमें चाहिए Staff Nurse की recruitment करनी है हमें GIMS ग्रेटर नोएडा, यानी Uttar Pradesh के, के अंदर ग्रेटर नोएडा एक जगह है। ग्रेटर नोएडा में GIMS, GIMS नाम का जो आपको मैंने बताया GIMS के अंदर इनको recruitment करनी है। GIMS शॉर्ट फॉर्म में है, मैंने आपको GIMS की फुल फॉर्म वही बता दी थी, और आप अगर चाहें तो दोबारा आप यहाँ से देख सकते हैं। Government institute of medical sciences को GIMS कहा जा रहा है। और इसमें बोला है कि कंप्यूटर आधारित परीक्षा, यानी कि हम Online कंप्यूटर बेस्ड पे एग्जाम लेंगे, कंप्यूटर पे एग्जाम ले लेंगे और उसके हिसाब से आपको यहाँ पर जॉब दे देंगे। जो भी एलिजिबल रहेगा वो इस पर Apply कर सकेगा और कंप्यूटर एग्जाम देकर अपनी जॉब ले लेगा। यहाँ पर Online फॉर्म बोला गया है कि आपको 48 आवर्स में खुल जाएंगे, यानी कि आप देखेंगे ये 8 अक्टूबर का Notification है तो 48 आवर्स आपके हो जाते हैं ये 10 अक्टूबर के एंड तक। तो यानी अब आपका लिंक ओपन हो चुका है, आपको लिंक मिल जाएगा, आप उससे जाकर Apply कर पाएंगे। राजकीय आयुर्विज्ञान संस्थान, इसको हिंदी में बोला जा रहा है, ग्रेटर नोएडा ने Uttar Pradesh सरकार के अधीन एक स्वशासी संस्थान है। संस्थान में नर्सिंग संवर्ग यानी कि Staff Nurse के पदों की भर्ती चयन प्रक्रिया को राज्य सरकार नियमावली स्वशासी राज्य चिकित्सा महाविद्यालय अधीनस्थ नर्सिंग अराज अराजपत्रित सेवा परि परिनियमावली 2023 के अंतर्गत कराया जाना है। मतलब कहा जा रहा है कि ये गवर्नमेंट के हिसाब से, गवर्नमेंट के रूल्स के हिसाब से ये recruitment हो रही है। और ये बोला गया है कि जो भी, जो कि उत्तर, Uttar Pradesh की सरकार इसमें recruitment आपकी कराएगी, जो भी आप इसमें एप्लीकेबल रहेंगे आप इसमें Apply कर पाएंगे। यहाँ पर बोला गया है कि इसमें, अब मैं इसी, इसी सेम Notification को हिंदी वाले को मैं थोड़ा आगे बढ़ा देता हूँ, इंग्लिश वाले को डिस्कस करेंगे हम, हिंदी में आप समझ सकेंगे इसको देखकर, इंग्लिश को हम समझ लेते हैं, एक ही चीज़ लिखी हुई है, हम इंग्लिश वाले को डिस्कस करेंगे। ये इंग्लिश में आ चुका है, इंग्लिश में आप देखेंगे बोला गया है हम Online एप्लीकेशन इन्वाइट कर रहे हैं, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल होगा Apply करते हैं इसके ऊपर अपनी eligibility के हिसाब से। अब बोला गया है फ्रॉम सिटीजन्स ऑफ india, आप देख सकते हैं कि इंडियन सिटीजन से बोला गया है, यानी कि आप भारत में किसी भी राज्य से Apply कर सकेंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर punjab वाले लोग देख रहे हैं तो आपके लिए खुशखबरी है, आपके लिए जॉब रहेगी। राजस्थान छत्तीसगढ़ वालों के लिए भी जॉब है, केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, telangana, मध्य प्रदेश, हर किसी के लिए, हिमाचल प्रदेश के लिए भी नागा नागालैंड, मिजोरम और त्रिपुरा जैसे राज्यों के लिए भी ये वैकेंसी आपकी रहने वाली है। आप देख सकते हैं सिटीजन ऑफ India Apply कर सकते हैं इसमें अगर वो एलिजिबल होते हैं तो। और eligibility मैं इसके आगे बताने वाला हूँ। कैटेगरी वाइज वैकेंसी आपको बताऊंगा कि आपके कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है। इंपॉर्टेंट नोट है, इसको आप पढ़ सकते हैं। No application fees will be accepted after, आप डेट जो तय समय दिया जाएगा तब तक ये आप Fees इसमें पे करेंगे, फॉर्म तभी तक भरेंगे, उसके बाद नहीं भरेंगे। अभी आपको फॉर्म के डेट्स बता दूंगा। एग्ज़ाम हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको दिया जाएगा। Syllabus और एग्ज़ाम का क्वेश्चन पैटर्न, उसके अलावा मार्किंग स्कीम मैं आपको भी बता दूंगा। यहाँ पर अगर बताऊं तो यहाँ पर कंप्यूटर एग्ज़ाम लिया जाएगा, जिसके अंदर यहाँ पर दो घंटे का समय दिया जाएगा, सौ नंबर का पेपर लिया जाएगा। There will be multiple choice questions, यानी कि यहाँ पर एमसीक्यूज रहेंगे सारे, और दो घंटे के अंदर सौ मार्क का आपको ख़त्म करना है पूरा पेपर। अस्सी परसेंट जो क्वेश्चंस रहेंगे वो आपके थ्योरी ऑफ नर्सिंग नॉलेज के बेस पर रहेंगे। बीस परसेंट क्वेश्चन जो आपके रहेंगे वो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन रहेंगे नर्सिंग के ऊपर, मतलब कि नर्सिंग की पोस्ट है तो नर्सिंग के अंदर बीस परसेंट प्रैक्टिकल नॉलेज पर, अस्सी परसेंट थ्योरेटिकल नॉलेज पर। ऑफ दिस टेन परसेंट उसमें से भी आपका कोविड से रिलेटेड रहेगा, यानी कि कोविड नाइन्टीन जो आपका वायरस था उससे रिलेटेड भी टेन परसेंट रहेगा इस ट्वेंटी परसेंट में से। और नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अगर मान लीजिए एमसीक्यू में आप किसी क्वेश्चन का आंसर गलत करते हैं तो आपका मार्क्स नहीं काटा जाएगा। उसके अलावा बोला गया है रेजोल्यूशन ऑफ टाई केस, मतलब कि बोला गया है अगर एक से ज़्यादा कैंडिडेट सेम मार्क्स ले आते हैं इस एग्जाम में, तो जैसे कि सौ नंबर का आपका पेपर दिखाया जा रहा है तो सौ नंबर में से अगर ऐसे कैंडिडेट रहेंगे जो कि fifty two fifty two marks ला रहे हैं, और ऐसे कैंडिडेट मान लीजिए दो एक से ज़्यादा हैं, चाहे वो चार हो पाँच हो, तो फिफ्टी टू नंबर अगर ले आए हैं, चार पांच कैंडिडेट सेम मार्क्स ले आए हैं, तो ऐसे में हम मेरिट में किसको ऊपर रखें सिलेक्ट करने के लिए, तो जो डेट ऑफ बर्थ में एज के हिसाब से बड़ा होगा उसको हम ऊपर रख लेंगे, मतलब उसको पहले सिलेक्ट करेंगे, बाद में उसको करेंगे जो कि एज में छोटा होगा, अगर मार्क्स सेम है। क्यों? क्योंकि एज वाले जो ज़्यादा एज होगी जिसकी, उसके पास चांस जो है वो कम हो जाएंगे वैकेंसियों के आ, आ, आगे आने वाली जो recruitment होंगी, इस वजह से उसको ही यहाँ पर प्रेफर करा जाएगा। तो ये मेरे को काफ़ी एक अच्छा रूल लगता है गवर्नमेंट का जो ये बनाया गया है कि ओल्डर एज वाले को अगर इक्वल मार्क्स है तो उसको आगे बढ़ा दो। आपको ये कैसा लग रहा है इसके बारे में आप ज़रूर बताना, मेरे को ये रूल बहुत सही लगा है। अब इसके अलावा बात करते हैं total marks in the core section of examination conducted. Exam के जो मार्क्स आएंगे उसके बेस पर मेरिट बना देंगे ये लोग आपका सिलेक्ट करने के लिए आपको। अब यहाँ पर इंफॉर्मेशन है आप Apply कैसे करेंगे, जो जो आपको लिंक प्रोवाइड कराया गया है दोस्तों उस पर आप क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर लेना GIMS के Official Website पे, GIMS GIMS आपका GIMS ग्रेटर नोएडा का Official Website रहेगा ये। इसके आप इसमें आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, जिसके लिए आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी की ज़रूरत होगी। आप अपना ईमेल आईडी डालेंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे, अपना नाम, जेंडर, कुछ पर्सनल डिटेल्स डालकर आप अपना रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। उसके बाद रजिस्ट्रेशन जैसे ही आपका हो जाता है, उसके बाद आपको एक पासवर्ड क्रिएट हो जाता है, आप खुद से बनाते हैं, एक रजिस्ट्रेशन आईडी मिल जाता है। इन इन दोनों से आप लॉगिन कर लेते हैं। उसके बाद आप अपना फॉर्म भरने की तरफ जाते हैं, जहां पर आप Staff Nurse को टिक करेंगे पोस्ट के अंदर। उसके बाद बाकी आप अपनी सारी डिटेल्स डाल देंगे, जैसे कि अपनी Qualifications, सर्टिफिकेट, मार्कशीट्स, ये सब डाल देंगे, अपलोड कर देंगे, कैटेगरी सर्टिफिकेट्स अपलोड कर देंगे, Fees पेमेंट करके इसको सबमिट करेंगे। ये पूरा प्रोसेस होगा इसमें Apply करने का। अगर आप जानना चाहें तो यहाँ पर वही चीज़ लिखी है, candidate registration, form fill up, उसके बाद डॉक्यूमेंट अपलोड, पेमेंट और फिर सबमिट। सेम यही प्रोसेस हर जॉब में फिल हो कराया जाता है, हर जॉब में यही प्रोसेस कराया जाता है। कैंडिडेट को एक ही चांस मिलेगा फॉर्म भरने का, मतलब फॉर्म भरते में अगर आप एक बार में भर गलती करते हुए भर देते हैं तो दोबारा नहीं भर सकेंगे, तो देखकर भरना फॉर्म। अगर बात करें एज की तो 21 से 40 इसमें एज रखी गई है, यानी कि 40 उम्र तक फॉर्म भर सकेगा कैंडिडेट, और 21 उसकी कम से कम एज होनी चाहिए इस फॉर्म को भरने के लिए। अब कैटेगरी वाइज आपको बता देता हूँ, यहाँ पर Staff Nurse की वैकेंसी है सैंतीस चौवन वैकेंसी आपकी डायरेक्ट चली जाती है अनुसूचित जाति को, यानी कि एसटी कैटेगरी के लिए स्केड्यूल कास्ट को चौवन वैकेंसियाँ हैं, और अनुसूचित जनजाति को पाँच हैं, ओबीसी को सिक्सटी नाइन है, ईडब्ल्यूएस को पच्चीस है, यूआर कैटेगरी वालों को एक सौ दो है। टोटल यहाँ पे दो सौ पचपन लोगों को लिया जाएगा, चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये सैलरी दी जाएगी, एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक भी चली जाएगी ये सैलरी पर मंथ की है ये। मतलब आप समझ सकते हैं कि पैंतालीस हज़ार कन्फर्म आपको पर मंथ मिलेंगे, और बढ़ते बढ़ते पचास, साठ, सत्तर, अस्सी ऐसे कर करके एक लाख चालीस हज़ार तक ये मैक्सिमम जाएगी आपकी सैलरी। वो आपके एक्सपीरियंस और Work पे डिपेंड हो जाएगा। दो सौ पचपन वैकेंसियाँ टोटल हैं, कैटेगरी वाइज आप समझ गए होंगे। वुमेन के लिए यहाँ पे बीस परसेंट वैकेंसियाँ हैं, वुमेन को यहाँ पर इक्यावन वैकेंसी दी जा रही है, और जो डिसेबिलिटी वाले कैंडिडेट रहेंगे उनको दस वैकेंसियाँ हैं, और एक्स सर्विसमैन को बारह वैकेंसियाँ हैं, और डिपेंडेंट ऑफ फ्रीडम फाइटर्स में जो रहे थे, यानी कि जो फ्रीडम फाइटर्स के फैमिली से आ रहे हैं उनके लिए पाँच वैकेंसियाँ हो जाएंगी। ये आप समझ गए होंगे। ये टोटल वैकेंसी में से बताई है आपको मैंने, मतलब कि दो सौ पचपन में से इतनी वैकेंसी आप आप लोगों के लिए अलग से फिक्स हैं। उसके अलावा बोला गया है Notification की जो वैकेंसी है उसमें चेंज हो सकता है, जैसे कि हर बार होता है, कहा जाता है कि वैकेंसियाँ फाइनल नहीं होती हैं। अब इसके आगे बात करते हैं, यहाँ पर जनरल इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, इसको आप रीड कर सकते हैं। मैं बात करता हूँ यहाँ पर Fees की, तो Fees यहाँ पर एक बिना किसी रिजर्वेशन वाले कैटेगरी वाले कैंडिडेट से, चाहे वो यूआर हो, ओबीसी हो और ईडब्ल्यूएस हो, तो वो दो सौ रुपये पे करेगा, और अगर साथ में जीएसटी भी पे करेगा तीन सौ साठ रुपये की, तो इस हिसाब से तेईस सौ साठ रुपये उसके हो जाएंगे टोटल इस फॉर्म पर।
तो आप समझ सकते हैं, यानी कि 2000 का 210% हो जाएगा और 20 के हिसाब से 360 उसका वो 16, यानी आप समझ सकते हैं 160 उसका जो है 8% हो जाएगा, तो 360 यानी 18% इस पर जीएसटी रहेगा। एस सी एस टी को 1500 फॉर्म का और 270 जीएसटी का, तो 1770 रुपये पे होंगे फॉर्म के। अगर बात करें डिसेबिलिटी वालों से, और डिसेबिलिटी में भी वन लेग वालों से, जिनके एक लेग अफेक्टेड है, वो लोग भी उनको Fees नहीं भरनी होगी, फ्री में फॉर्म भर सकेंगे वो सारे कैंडिडेट। अब इसके आगे आती है बात, कुछ इंपॉर्टेंट बातें हमारी यहाँ पे आ जाती हैं। एग्ज़ाम कब होगा उसके बारे में आपको आगे बताया जाएगा। इसके बाद है यहाँ पर Apply करने से पहले आप सारी जानकारी जैसे मैंने बता रहा हूँ मैं आपको सब फॉलो करना, आप सारी जानकारियाँ उसके बाद ही फॉर्म भरना, क्योंकि फॉर्म बिना किसी जानकारी के मत भरना। एस सी एस टी को पाँच साल एक्स्ट्रा मिलेंगे फॉर्म भरने के लिए, यानी कि वो चालीस की बजाय वो पैंतालीस ईयर तक, पैंतालीस साल के होने तक फॉर्म भर सकेंगे। अगर जो दिव्यांग लोग हैं, हैंडीकैप्ड हैं, उनको यहाँ पर पंद्रह साल एक्स्ट्रा मिलेंगे अपने फॉर्म भरने के लिए अपर एज में, यानी कि वो चालीस की बजाय वो पचपन साल के होने तक फॉर्म भर सकेंगे। तो बाकी आप समझ लेंगे। बाकी और एज रिलैक्सेशन आपके कैटेगरी वाइज भी दिए गए हैं। जो रेगुलर एम्प्लॉयमेंट होंगे, जो कि आज के टाइम पे रेगुलर एम्प्लॉय होंगे, मतलब कि रोज काम पर जाने वाले लोग जो भी होंगे, तो वो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट फिल कर देना, ये बताने के लिए कि आपको कोई ऑब्जेक्शन नहीं है जहां आप काम कर रहे हैं, वहां से साइन करा के और आप यहाँ पर इस जॉब पर Apply कर रहे हैं। तो ये मैं आपको पहले ही बता दूं, नो ऑब्जेक्शन उनसे करवा लिया जाता है सबमिट, जो पहले ही कहीं ना कहीं रेगुलर एम्प्लॉय होते हैं या फिर एम्प्लॉय होते हैं। नो टी ए या डी ए, आपको अगर फॉर्म एग्जाम देने जाना होगा इस जॉब से, मान लीजिए आप कोई कैंडिडेट मान लीजिए यहाँ पे तमिलनाडु से आ रहा है डायरेक्ट Uttar Pradesh के अंदर इस जॉब पर Apply करने, तो वो Apply तो कर देगा, जॉब भी ले लेगा, लेकिन उसको आने जाने का खर्चा या महंगाई भत्ता कुछ भी मिलेगा नहीं फॉर्म एग्जाम देने के लिए, आने के लिए, तो वो खुद के बिहाफ पर ही आएगा। तो ये हर राज्य वालों के लिए रहेगा, सेम स्टेट वालों के लिए भी रहेगा, सेम राज्य वालों को भी मैं बता रहा हूँ, आपके लिए भी ये चीज़ सेम एप्लीकेबल रहेगी। अब इसके बाद करते हैं एज लिमिट, मैंने आपको बता दी थी। एज लिमिट की बात करूँ तो एक जुलाई 2023 को जो कैंडिडेट 18 का हुआ है उससे ऊपर हो गया है वो Apply कर सकेगा। साथ ही 40 का जो हो चुका है वो भी Apply कर सकेगा। अगर वो रिलैक्सेशन में है एज में और उसकी रिजर्वेशन कैटेगरी है तो उसको अपने कैटेगरी वाइज अपर एज में छूट मिलेगी, लेकिन अगर वो रिजर्वेशन में नहीं है तो उसकी 40 मैक्सिमम एज रहने वाली है।
यहाँ पर अगर बात करें रिजर्वेशन की, गवर्नमेंट ऑफ uttar praesh अगर यहाँ पर रिजर्वेशन देगी आपके कैटेगरी में, इसका मतलब ये है कि दूसरे राज्य वाले कैंडिडेट को कैटेगरी रिजर्वेशन नहीं मिलने वाला है, यानी कि उनको फॉर्म तो भरने दिया जाएगा, जॉब भी दे दी जाएगी, लेकिन उनको किसी कैटेगरी का फ़ायदा नहीं मिल पाएगा। Qualifications की बात कर लेते हैं, एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या मांगी जा रही है इस जॉब पर। यहाँ पर बोला गया है bsc नर्सिंग चार साल का कोर्स जिसने भी करा है, इंडियन नर्सिंग काउंसिल में रजिस्टर हो, हो रखा है वो आपका सर्टिफिकेट, साथ में medical फैकल्टी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, आ, या फिर इसमें आप देखिए medical फैकल्टी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट में या फिर इंडियन नर्सिंग काउंसिल, इन दोनों में से कहीं भी रजिस्टर हो सकता है आपका ये एमएससी नर्सिंग का सर्टिफिकेट चार साल का, तो एप्लीकेबल रहेंगे आप, किसी भी यूनिवर्सिटी से हो सकता है ये india के अंदर। इसके अलावा bsc नर्सिंग अगर आपने करा है पोस्ट बेसिक पे और इसमें आपने दो साल का एक कोर्स करा, इसके अलावा आप रजिस्टर्ड हैं nurse के तौर पर और मिडवाइफ इन स्टेट या फिर इंडियन नर्सिंग काउंसिल में, या फिर अगर आपने ये चार साल के डिग्रीज नहीं करे हैं तो इसके अलावा आप diploma भी अगर आपने जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी में करी है, जीएनएम करी हुई है किसी भी Indian nursing council recognise institute से, तो आप एप्लीकेबल रहेंगे। दो साल का एक्सपीरियंस मांगा जाएगा इन अ मिनिमम पचास बेड वाले hospital के अंदर, मतलब कि ऐसा hospital जिसके अंदर कम से कम पचास बेड हो और वहाँ पर आपने दो साल का एक्सपीरियंस लिया हो इस पोस्ट पर, तो आप इसमें Apply कर पाएंगे अगर आपके पास diploma है। और साथ में यहाँ पर आपका nurse और मिडवाइफ इन स्टेट या फिर इंडियन नर्सिंग काउंसिल में रजिस्टर होना चाहिए। तो ये आपका eligibility हो जाएगा, हो जाएगा Qualifications के हिसाब से। अब बात करता हूँ एप्लीकेशन फॉर्म से रिलेटेड कुछ बात है। देखिए Fees दोबारा दी गई है, ऊपर आपको बताई गई थी, सेम दोबारा यहाँ पर डाली गई है। Screening, the candidate are advise to, screening मतलब होता है आपके सारे डॉक्यूमेंट चेक होंगे, चेक किया जाएगा कि भाई जो आपने फॉर्म में सबमिट करी है सारी चीज़ें वो करेक्ट है या नहीं, उसको चेक करा जाएगा। ये एग्ज़ाम के बाद चेक कर लेंगे, सीबीटी एग्ज़ाम होने के बाद ये सब होगा। Selection Procedure में कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम रहेगा आपका। और हॉल टिकट मतलब होता है admit card, admit card exam के हफ्ते दस दिन पहले आपको मिल रहा होगा। एग्ज़ाम कब होगा अभी कुछ भी मेंशन नहीं किया यहाँ पे। बात करें यहाँ पर आपको जैसे सौ नंबर का एग्ज़ाम है तो सौ नंबर में से आप चालीस नंबर जो भी कैंडिडेट लाएगा वो पास हो जाएगा इस एग्ज़ाम में। जो पैंतीस परसेंट पैंतीस मार्क्स ले आएगा, पैंतीस परसेंट मार्क्स लाएगा तो वो भी पास हो जाएगा अगर वो अनुसूचित जनजाति और जाति और पिछड़े वर्ग से आ रहा है तो। फाइनल मेरिट लिस्ट जो बनेगी आपकी वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम के बेस पर बनेगी, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, आपकी अलग अलग कैटेगरी लिस्ट, लिस्ट आएगी। यानी कि हाँ, हर किसी जाति वालों के लिए अलग अलग लिस्ट निकाली जाएगी कि किस कैटेगरी से, किस जाति से कितने लोग सिलेक्ट हुए हैं, कितने मार्क्स वो लाए हैं, उनकी रैंक भी होगी, सब यहाँ पर लिखा हुआ होगा कि कैस किस रैंक को लाकर आप पास हुए हैं इस एग्जाम में। इसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे result आपको पता लग गया होगा, सेम आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम जो होगा उसी के बेस पे result प्रिपेयर करेंगे और अपने GIMS ग्रेटर नोएडा के मेन वेबसाइट पे ये लोग पब्लिश कर देंगे गवर्नमेंट ऑफ uttar praesh की तरफ से। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें दी गई हैं। यहाँ पे क्या बोला गया है, अगर आपने मान लीजिए रेगुलर पोस्ट पे का एक्सपीरियंस लिया हो गवर्नमेंट में या फिर सेमी गवर्नमेंट के ऑर्गेनाइजेशन में, या फिर आपने कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे भी काम किया हो, ये जो आपका एक्सपीरियंस था उसकी बात कर रहा हूँ, तो वो भी एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। बोला गया है यहाँ पे आपका एक्सपीरियंस एक्सेप्ट कर लिया जाएगा अगर वो कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भी था तो, तो भी एक्सेप्ट किया जाएगा। तो आप इस चीज़ को पढ़ लेना, ये पॉइंट है कुछ, मैं इसको भी स्किप करूँगा। इसके बाद ये यहाँ पर सर्टिफिकेट फॉर्म है, ये यहाँ पर uttar praesh के S C S T candidates के लिए फॉर्म है जो uttar praesh राज्य में रहते हैं और अनुसूचित जाति जनजाति में आ रहे हैं, तो वो इस वाले सर्टिफिकेट को सबमिट करेंगे अपने। कास्ट सर्टिफिकेट है ये उनका, ये लगेगा आपका अगर आपको एज रिलैक्सेशन चाहिए होगा या फिर फॉर्म की Fees में कोई छूट चाहिए होगी या फिर जॉब में कोई आगे चल के आपको अगर फ़ायदे चाहिए होंगे तो वो कैटेगरी आपके एप्लीकेशन के बेस पर ही आगे भी देखेंगे। तो इसीलिए आप इस फॉर्म को सबमिट करेंगे। ये ओबीसी का रहेगा, ये ईडब्ल्यूएस का रहेगा, ये डिक्लेरेशन है आपका, ये यहाँ पर डिसेबिलिटी वालों के लिए uttar praesh के फिजिकली हैंडीकैप के लिए सर्टिफिकेट फॉर्म है, इसको वो लोग सबमिट करेंगे जिनको इस पोस्ट की जो इस डिसेबिलिटी के हिसाब से उनको इस वैकेंसी को चाहिए। तो ये आपके फॉर्म दिए गए हैं। यहाँ पर नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, अब जैसे कैंडिडेट का डाउट रहता है कि भाई नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट मैं लाऊंगा कहाँ से या मैं लाऊंगी कहाँ से, भाई ये मेल फीमेल दोनों के लिए जॉब है, ये क्लियर कर देता हूँ। किसी कोई जेंडर, जेंडर का ऐसा कोई स्पेसिफिकेशन नहीं है किसी जेंडर के लिए, कोई भी Apply कर सकता है। दूसरा बोला गया है कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट अगर आपको कहीं नहीं मिलता है, अवेलेबल नहीं होता है, आप कहीं ढूंढ नहीं पाते हैं, तो ये वाला आपका नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट है, ये पूरा फॉर्म का फॉर्मेट है। ये आप वो लोग देंगे जो अभी करंटली जॉब कर रहे हैं किसी जगह पर रेगुलर बेसिस पर, और वो वो ये साइन कराएंगे जहाँ पे वो काम कर रहे हैं उनसे, जिससे कि ये प्रूफ हो जाए कि आपके जहाँ पे आप काम कर रहे हैं आप वहाँ पे किसी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है और आप इस जॉब में अपीयर हो रहे हैं। इसलिए ये एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट रहेगा।
अब बात कर लेते हैं ये एग्ज़ाम कहाँ कहाँ लिया जाएगा। तो ये एग्ज़ाम आपका रहेगा, ये टोटली ये एग्ज़ाम पूरा Uttar Pradesh राज्य भर में ही कंडक्ट होगा, अलग अलग जिलाओं में, अलग अलग जगहों पर। लेकिन ये जॉब all india है, इस बात को ध्यान रखिए, मैं बार बार इसीलिए बोल रहा हूँ। ऊपर लिखा, लिख के दे दिया गया है कि भाई पूरे भारत से Apply कर सकते हैं फॉर्म पे। तो वो लोग जो अपने राज्य में जॉब नहीं ढूंढ पा रहे हैं, जॉब नहीं मिल पा रही है, या फिर वो ऐसी eligibility एक्वायर करते हैं जो इस जॉब पर डायरेक्ट एलिजिबल हो रही है, तो Apply कर सकते हैं वो। उनको बता दूं, नोएडा, लखनऊ, गोरखपुर, मेरठ, गाजियाबाद, ग्रेटर नोएडा, आगरा, प्रयागराज, बरेली, कानपुर, मुजफ्फरनगर, वाराणसी, अलीगढ़, झांसी, मुरादाबाद, ये ऐसी जगहें हैं Uttar Praesh में। इन जगहों पर इस एग्ज़ाम को लिया जाएगा। टोटल पंद्रह ऐसी जगहें होंगी, ये सिटीज़ हैं, इसके अंदर बहुत सेंटर हो सकते हैं आपके हों। लगभग अगर मैं एक आइडिया लेके चलूँ, जैसे नोएडा में अगर मैं मानूँ कि दस से बीस सेंटर रखे जा रहे हैं, यानी कि टेन टू ट्वेंटी टाइम्स, तो फिफ्टीन का अगर आप देखेंगे तो यानी आराम से तीन सौ सेंटर आराम से हो सकते हैं, दो सौ से तीन सौ सेंटर इतने तो होंगे ही। इसके आगे चलते हैं, इसमें Syllabus फॉर एग्जामिनेशन की बात बता देता हूँ। यहाँ पर बेसिक साइंस आएगी, जिसमें आपका anatomical and biochemical structures to explain the physiology, psychological functions of human body and factors which may disturb these and mechanism of such disturbances, various groups of microorganism of clinical importance, ये सारे आपके टॉपिक्स रहेंगे बेसिक साइंस से। न्यूट्रिशन में आपका various nutrition and their importance आएंगे। उसके अलावा plant therapeutics, diets for various disease conditions, ये सब आएगी। इसके अलावा साइकोलॉजी और मेंटल हेल्थ और साइकेट्रिक नर्सिंग भी आएगी यहाँ पर, उसके रिलेटेड Syllabus है। अब देखिए यहाँ पर एक एक्चुअल में डिटेल्ड Syllabus नहीं है, ये बाहर बाहर से टॉपिकों के नाम दे दिए हैं, जैसे कि normal and deviation in behaviour among various age groups and their cause, मतलब कि अलग अलग एज ग्रुप के लोगों में जो भी अलग नॉर्मल और ऐसे अलग से कुछ विचित्र से बिहेवियर में बदलाव आने लगता है लोगों के एज के हिसाब से, तो वो क्यों आता है और उसका कारण क्या हो सकता है, ये एक टॉपिक रहेगा। ये आपका साइकोलॉजी में रहेगा, मेंटल हेल्थ से रिलेटेड रहेगा। तो ये टॉपिक आपका कहाँ, ये टॉपिक आपका जो भी है ये किस लेवल का होगा, ये आपका बीएस, जो आपका बीएससी था, bsc नर्सिंग, उससे रिलेटेड लेवल रहेगा, डिग्री लेवल का एग्जाम का लेवल होगा। फंडामेंटल नर्सिंग रहेगा, कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग, ये Syllabus है सारा आपका दिया गया है, पूरा देख लेंगे आप यहाँ से। ये तो आपका रहा एट्टी परसेंट वाला Syllabus.
अब आप बात करें, ये आपका जो ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी परसेंट आपका जो प्रैक्टिकल नॉलेज के बेस पर आ रहा था, उसमें कोविड नाइन्टीन को इंक्लूड करा गया है, तो कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड ये रहेगा। PP kit, communication with patient and family, practical application related to above mentioned syllabus. आप देख सकते हैं प्रैक्टिकल का Syllabus भी यहीं पे आपको मिल जाएगा। ये प्रैक्टिकल का Syllabus रहेगा, बीस परसेंट वाला Syllabus ये है। तो मैंने आपको बता दिया है, इसमें Syllabus भी सब कुछ आपको बता दिया है इस जॉब से रिलेटेड। तो सारे भारत के नागरिकों से गुजारिश करूंगा, जो भी इसमें एप्लीकेबल हो Apply कर सकता है और कर दे, क्योंकि ये गवर्नमेंट जॉब रहेगी और ये कोई कॉन्ट्रैक्चुअल बेस्ड जॉब नहीं है, ये डायरेक्ट रेगुलर बेस पर जॉब है, गवर्नमेंट जॉब है। Salary के अलावा भी जो अलग फ़ायदे मिलते होंगे वो भी यहाँ पर आपको मिल रहे होंगे। तो मैं अब आप सारे भारतीयों से अलविदा होना चाहूँगा, इस video को ख़त्म करना चाहूँगा इन्हीं बातों के साथ, और मैं आपसे मिलूँगा नए टॉपिक में। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।